बर्नवाल में NCERT का सार देखने को मिलता है। यहाँ पर देखें टॉपिक बाय टॉपिक आपको देखने को मिलता है। जय हिंद दोस्तों, Study IAS with aashirwad में आपका स्वागत है। आज हम history के दो बुक लेकर आए हैं, एक है महेश बर्नवाल का और दूसरा बुक है दृष्टि पब्लिकेशन का। महेश महेश बर्नवाल की बात करें तो इसमें आपको वर्ल्ड history सहित मॉडर्न, मेडिवल और एंशिएंट तीनों देखने को मिलते हैं। और क्विक बुक जो दृष्टि का उसमें भी मॉडर्न, मेडिवल, एंशिएंट history सभी देखने को मिलते हैं। लेकिन कंफ्यूजन तब होता है कि कौन सा बुक आपको तैयारी के लिए बेस्ट होगा, कौन सा बुक बुक को हम खरीदें। पहला बात करते हैं mahesh kumar barnwal का, तो इसमें NCERT सार, टोटल NCERT सार आपको देखने को मिलता है। क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक जितने भी NCERT है, वर्ल्ड, ओल्ड और न्यू दोनों आपको NCERT का सार देखने को मिलता है। ये mahesh kumar barnwal खुद एक आईपीएस ऑफिसर हैं, इनके द्वारा लिखा गया है। इनका कई बुक आते हैं, जैसे polity का हो गया, इकोनॉमिक्स का हो गया, geography का हो गया, और आपको हम history को तो दिखा ही रहे हैं। अगला बात करते हैं क्विक बुक जो है दृष्टि पब्लिकेशन का। दृष्टि पब्लिकेशन का ये बुक यूपीएससी, एनडीए और किसी भी तैयारी करते एग्जाम का यूपीएससी, तो आपका history में अहम भूमिका निभाती है। ये में खास बात क्या है कि दृष्टि पब्लिकेशन वाला में कि इसमें विस्तार से आपको देखने को मिलता है। इसमें आपको विस्तार से थोड़ा ज़्यादा इसमें mahesh kumar barnwal से इसमें दिया हुआ है, आपको हम दिखाने वाले हैं। बुक है दृष्टि पब्लिकेशन का, क्विक बुक है, यहाँ पर देख सकते हैं। और भारतीय इतिहास एवं राष्ट्रीय आंदोलन यहाँ पर देख सकते हैं। एनडीए, सीडीएस और एसएससी, आईपीएस और आईएएस, पीसीएस सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है। इसके अंदर देखते हैं तो इसे कई बुक आते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर दृष्टि पब्लिकेशन का क्विक लर्निंग। और आगे देखिए टॉपिक की बात करते हैं, इसकी प्राइस की बात करते हैं। सबसे पहले प्राइस की बात करते हैं, तीन सौ साठ रुपया है, तीस परसेंट आपको दुकानदार छूट देगा। और इसकी टॉपिक की बात करते हैं, खंड वाइज खंड आपको देखने वाले दिखाने वाले हैं। पहला है एंशिएंट history, प्राचीन इतिहास में आपको देखने को मिलेंगे सिंधु सभ्यता, वैदिक सभ्यता, माने टॉपिक बाय टॉपिक आपको देखने को मिलता है। मौर्योत्तर काल, गुप्त साम्राज्य, संगम काल आपको देखने को मिलता है। अगला है मध्यकालीन भारत। मध्यकालीन भारत में देखिए तुर्कों का आगमन, आक्रमण और दिल्ली सल्तनत, सूफी एवं भक्ति आंदोलन, मुगल काल, मराठा साम्राज्य। और यहाँ पर देखें आधुनिक भारत में देख लीजिए अंग्रेज की भारत विजय और ब्रिटिश अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह यहाँ पर देखने को आपको मिलते हैं। टॉपिक बाय टॉपिक आपको भारत के संवैधानिक विकास। देखिए इस बुक की खास बात क्या है कि खंड वाइज तो दिया है और जितने भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है वो इसमें देखने को मिल जाएगा। जितने भी टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए गए होंगे उसके बारे में देखने को मिल जाता है। सबसे पहले देखते हैं हर टॉपिक के अंत में आपको जितने भी प्रश्न पूछे गए एग्जाम में IAS हो या पीसीएस हो आपको देखने को मिल जाता है और नीचे आपको उत्तर देखने को मिल जाता है। सिंधु दूसरा चैप्टर शुरू होता है सिंधु सभ्यता। अब बात करते हैं दूसरा बुक mahesh kumar barnwal।
देखिए mahesh kumar barnwal का खास बात क्या है कि NCERT, NCERT का सार आपको देखने को मिल जाता है इस बुक में। ये भी बुक IAS, PCS और नेट JRF सभी में आपको उपयोगी है और विश्व इतिहास सहित आपको देखने को मिलता है। mahesh kumar barnwal, इनका फोटो आपको दिखा देते हैं। यह देखिए एक आईपीएस ऑफिसर है, उन्नीस सौ सत्तावन बैच के आईपीएस ऑफिसर हैं। इनके कई बुक आते हैं जो NCERT आधारित रहते हैं। पॉलिटी का हो गया, Geography का हो गया, विश्व इतिहास, भारतीय अर्थव्यवस्था और ये साइंस से लेकर वस्तुनिष्ठ पर्यावरण सभी आपको देखने को मिल जाते हैं। इसमें टॉपिक की बात करते हैं तो सबसे पहले देखें एंशिएंट history, प्राचीन भारत के इतिहास आपको विस्तार से देखने को मिलता है। क्विक अगर दृष्टि पब्लिकेशन का पढ़िएगा शुरू हुए तो आपको बहुत ही कम समझ में आएगा, लेकिन आप mahesh kumar barnwal से शुरू करते हैं तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, क्योंकि NCERT के आधार पर यहाँ पर लिखने को देखा गया है। जैसे हड़प्पा सभ्यता में देखिए भौगोलिक विस्तार कैसे हुआ है और काल का निर्धारण, कृषि, पशुपालन, व्यवहार, यहाँ पर धार्मिक प्रथाएं आपको विस्तार से देखने को मिलते हैं। भंडारण, मुहरे, आपको मूर्ति जो भी आपको मिले हैं ऋग्वैदिक काल जैसे आपको दिखा देते हैं टॉपिक बाय टॉपिक, आप ध्यान से देख लीजिए। बौद्ध धर्म और जैन धर्म में देख लीजिए। यहाँ पर आगे देखें तो जन महाजनपद एवं भारतीय साम्राज्य, अभी एंशिएंट history आपको यहाँ पर शुरुआत हुआ है। उसके बाद यहाँ पर होगा मिडीवल history. मिडीवल history में देख लीजिए, मिडीवल history में आपको देखना है मध्यकालीन भारत के इतिहास में पाल, प्रतिहार, राजकूट के बारे में यहाँ दिया हुआ है और गुलाम वंश आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। आपको पूरा हम सिलेबस यहाँ पर दिखा दे रहे हैं, आपको कितने देखने को मिल रहा है। अब ध्यान से इसे एक एक करके पढ़ लीजिए। ये टॉपिक आपको विस्तार से देखने को मिलेगा, बहुत ही विस्तार से दिया हुआ बुक है। अगर आप इसे पढ़ते हैं तो आपको NCERT पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम कहेंगे कि एक बार NCERT जरूर पढ़ लीजिए, आपको तो ज़्यादा समझ में आएगा। NCERT थोड़ा है कि कहानी के रूप में आपको देखने को मिल जाता है। आपने विस्तार से देख लिया और थोड़ा टॉपिक की बात कर लेते हैं। सतवां टॉपिक की बात करते हैं, जैन धर्म और बौद्ध धर्म। यहाँ उद्भव कैसे हुआ है उनके बारे में है। और यहाँ पर देखें डायग्राम से आपको एक जगह देखने को मिल जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।